दोस्तों, ganesh chaturthi आने वाली है और आप सभी को सबसे पहले ganesh chaturthi की बहुत बहुत शुभकामनाएं। गणपति बप्पा आप सबके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि बनाए रखें, स्वास्थ्य बनाए रखें। इसी कामना के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो लुक आप देख रहे होंगे, यही लुक मैं आज शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि ganesh chaturthi बहुत ही धूमधाम से पहले तो सिर्फ महाराष्ट्र में मनाई जाती थी, बट अब पूरे ही इंडिया में मनाई जाती है, भारत में मनाई जाती है। तो हम उसके लिए बहुत अच्छे से रेडी होते हैं और बहुत ही सिंपल मेकअप है, लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। इसके लिए स्किन केयर में सबसे पहले मैंने अप्लाई किया है टोनर। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एक जेल मॉइस्चराइज़र, ये पॉन्ड्स का है, बहुत ही लाइट वेट जेल मॉइस्चराइज़र है। अगर आपकी स्किन ऑयली होती है तो आप ये वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं, इससे बिल्कुल भी स्वेट नहीं आता है। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप कोई भी अपना हैवी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यूवी डो की ये सनस्क्रीन ली है, ये फिफ्टी मतलब एस पी एफ फिफ्टी के साथ आती है और काफ़ी अच्छी है। ये भी मेरी न्यू परचेज़ है, तो मैं इसको ही यूज़ कर रही हूँ इस समय। इसको अप्लाई करने के बाद चेहरे पे एक अच्छा सा ग्लो भी नज़र आता है, जैसे आप देख रहे होगे। अब मैं यूज़ कर रही हूँ प्राइमर। इसके लिए मैंने लिया है इनसाइट का प्राइमर। ये भी काफ़ी अच्छा प्राइमर है, हमारे पोर्स को जो है मिनिमाइज़ करता है और एक अच्छा सा बेस तैयार करता है हमारे बेस मेकअप के लिए। तो इसको अप्लाई कर लिया है। एक दो मिनट वेट करेंगे, जो भी प्रोडक्ट लगाते हैं उसके बीच में, दो प्रोडक्ट्स के बीच में एक दो मिनट का वेट ज़रूर करेंगे, उसके बाद ही नेक्स्ट प्रोडक्ट लगाएंगे। तो मैंने लिप बाम अप्लाई कर लिया है डॉट एंड की का, और इसके बाद मैं यहाँ पर फाउंडेशन एंड ये लूमी क्रीम मिलाकर यूज़ कर रही हूँ। फाउंडेशन मैंने Lakmé 9 To 5 की लिया है का लिया है, और जो लूमी क्रीम ली है वो मैंने Mamaearth की विटामिन सी लूमी क्रीम ली है। तो इन दोनों को ही मिला लेना है हमें। बहुत ज़्यादा लूमी क्रीम नहीं मिलाएंगे, बट एक से दो ड्रॉप्स आप इसमें मिलाएंगे तो जो आपका मेकअप है वो बहुत अच्छा ग्लोई सा बनेगा। और कोई भी फेस्टिवल होता है तो उसमें एक अच्छा सा ग्लोई सा मेकअप होता है तो चेहरे पे एक अलग ही निखार आता है। तो फेस्टिवल्स पर इस तरीके से आप कर सकते हैं, जब भी अपना जो फाउंडेशन यूज़ करते हैं तो उसमें आप थोड़ी सी लूमी क्रीम ज़रूर मिलाइएगा। तो इसको मैंने पूरे फेस एंड नेक पर डॉट्स में अप्लाई कर लिया था और उसके बाद एक वेट ब्यूटी स्पॉन्ज की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। ब्यूटी स्पॉन्ज को अच्छे से निचोड़ लीजिएगा भिगाने के बाद, जिससे कि अच्छा ब्लेंड करता है ये। एंड इस तरीके से हेयर लाइन पर भी फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कीजिएगा, वरना यहाँ पर कई बार एक लाइन सी दिखाई देती है, वो अच्छा नहीं लगता, तो वहाँ भी ब्लेंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैंने ले लिया है कंसीलर। तो कंसीलर मैंने एक शेड लाइटर लिया है अपनी स्किन टोन से, जिससे कि इस एरिया पर थोड़ा सा फेस हाईलाइटर दिखाई देगा। और इसको मैंने अपनी अंडर आइज़ पर, आईलिड्स पर, ब्रिज ऑफ नोज़ पर एंड माउथ के मतलब लिप्स के अराउंड थोड़ा थोड़ा सा अप्लाई किया है और उसको अच्छे से सेम ब्यूटी स्पॉन्ज की हेल्प से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। यहाँ पर ब्लेंडिंग का टाइम मैं थोड़ा सा कट कर रही हूँ आपको दिखाने के लिए वीडियो में, जिससे कि वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए, बट आपको प्रॉपर टाइम देना है और अच्छे से ब्लेंड करना है सब जगह पर, जब भी आप फाउंडेशन लगाते हैं या कंसीलर कंसीलर लगाते हैं तो।
इसके बाद मैंने ऑर्गेनिक हार्वेस्ट का ये कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है। इसको सबसे पहले उन एरियाज़ पर लगाना है जहाँ पर हमने हाईलाइटिंग की है अपने कंसीलर से, और उसके बाद अपने पूरे ही फेस पर इसको अप्लाई कर लें अगर आपकी स्किन नॉर्मल टू ऑयली है। अगर आप इस आपकी स्किन ड्राई है तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। अगर आपको ड्राइनेस की प्रॉब्लम है तो आपको ज़रूरत नहीं है अपना फाउंडेशन एंड कंसीलर लगाने के बाद कॉम्पैक्ट पाउडर लगाने की। और इसके बाद यहाँ पर मैं setting spray sorry fixing spray use कर रही हूँ। ये फेसेस का कनाडा का है। एंड कॉम्पैक्ट पाउडर जैसे मैंने बोला ड्राई स्किन के लिए बहुत ज़रूरी नहीं है, फिर भी आप चाहें तो हल्का फुल्का सा यूज़ कर सकते हैं। उसे थोड़ा सा और अच्छा जो है आ, मतलब बेस का जो आ, कहते हैं ना ओपेसिटी है वो आती है। यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी का ये ज़ीरो वन शेड जो लिया है, नाइन आई शेडो वाला पैलेट, आई शेडो पैलेट, और इसका बीच वाला शेड जो अर्दी शेड है उसको लेके मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अपनी क्रीज पर एंड आउटर वी पर जो है इसको ब्लेंड कर रही हूँ। बहुत ही सिंपल सा बट बहुत ही ब्यूटीफुल सा जो है ये आई मेकअप होगा और कोई भी बिगनर भी है तो इसको बहुत आसानी से कर सकता है। मैं जितने ही आपके साथ मेकअप शेयर करती हूँ उसमें आई मेकअप आप देखेंगे तो बहुत ईजी होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा मतलब आपको नहीं आता है मेकअप फिर भी आप कर सकते हैं। इसके बाद मैंने सिवाना कलर्स का ये हाइलाइटर पैलेट लिया है, इसमें पिंक्स भी हैं शेड, तो उसका जो सबसे डार्क वाला पिंक शेड था उसको मैंने लिया है। फिंगर की हेल्प से इसको हम अप्लाई करेंगे और अपनी आईलिड्स पर अप्लाई कर लेंगे। यहाँ मैंने इसको मिडल से शुरू किया है और मतलब तो बहुत ज़्यादा किनारे तक नहीं ले जाएंगे क्योंकि आउटर कॉर्नर पर हमने जो पहले वाला अर्दी शेड था वो अप्लाई किया है। तो बस बिल्कुल inner corner and outer corner छोड़कर इसको अप्लाई करेंगे। और उसके बाद डार्क पिंक वाले से ऊपर वाला जो शेड था लाइट पिंक वाला उसको लेंगे और उसको भी फिंगर की हेल्प से ही अपने आइज़ के इनर कॉर्नर पर अप्लाई करेंगे आईलिड के। तो हल्का सा आप, आप देख सकते हैं मैं अपने जो है थंब की हेल्प से स्किन को स्ट्रेच कर रही हूँ इस तरफ, और दूसरी तरफ मैंने फिंगर की हेल्प से स्किन को स्ट्रेच कर लिया है आईलिड की। तो इससे आपके इनर कॉर्नर पर आप आसानी से अपनी फिंगर से ये आई शेडो लगा सकते हैं। और ये लाइट शेड लगाने से जो एकदम से जो आइज़ पर शाइन आ जाती है और बहुत ही सुंदर लगती हैं आइज़, मतलब एक जैसे कहते हैं ना वो शेड्स आ जाते हैं, डार्क वाला पिंक एंड अंदर लाइट वाला पिंक, तो ओम्ब्रे इफेक्ट आता है, तो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ तक आई शेडो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर, जिसके लिए मैंने लिया है FACES CANADA का ये मैग्नेटाइज आईलाइनर, और बहुत अच्छी इसकी टिप है, इसका ब्रश बहुत अच्छा है, इसकी क्वालिटी भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो अगर आप कोई अफोर्डेबल रेंज में जो है आई शेड सॉरी आईलाइनर ढूंढ रहे हैं तो आप इसको बिल्कुल परचेज़ कर सकते हैं। एंड काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी है एंड काफ़ी टाइम से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। तो कई बार क्या होता है ना, इस टाइप के जो आईलाइनर होते हैं जल्दी सूख जाते हैं, बट ये सूखा नहीं है, बहुत अच्छा है, लिक्विड ही है अभी तक, तो बिल्कुल आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने हल्का सा विंग देकर जो है अप्लाई कर लिया है। और विंग आईलाइनर कैसे लगाना है इसका वीडियो भी मैंने रिसेंटली अप्लाई जो है आप सबके साथ शेयर किया है। अगर आपको नहीं आता है तो आप उसको ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, बहुत ईजी स्टेप में मैंने इसको समझाया हुआ है।
इसके बाद मैंने लैक्मे वॉल्यूमाइज मस्कारा ले लिया है, आइकॉनिक वॉल्यूमाइज मस्कारा, और इसकी मैं दो दो कोट्स अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलैशेस पर। एक बार दोनों तरफ अप्लाई करने के बाद अपर एंड लोअर आईलैशेस पर वापस से मैं दोनों अपर एंड लोअर आईलैशेस पर इसको वापस से अप्लाई कर रही हूँ। और इसकी वजह से जो हमारी आई लैशेज़ हैं वो काफ़ी अच्छी दिखाई देती हैं, बिगर दिखाई देती हैं और हमें जो फॉल्स आई लैशेज़ हैं उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अगर आप चाहते हैं तो फॉल्स आई लैशेज़ लगा सकते हैं, बट मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करती हूँ, इसलिए मैं दो कोट मस्कारा की लगा लेती हूँ। इसके बाद जो मैंने अपनी आईब्रोज़ फिल कर ली थी मार्स के आईब्रो पैलेट से, और फिर मैंने लिया है यहाँ पर शुगर का ये फे, फेस पैलेट, जिसमें जिसका जो शेड नेम है वो है सबटल समिट, और इससे मैं अपने फेस की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ। कॉन्टूरिंग भी किस तरीके से की जाती है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी आप सबके साथ शेयर किया हुआ है, और अगर आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। हो सकेगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी यूट्यूब के, या फिर अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आप चेकआउट कर सकते हैं लिंक्स के लिए। जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ उसका भी लिंक मैं प्रोवाइड करवा दूँगी डिस्क्रिप्शन या फिर फेसबुक के इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। आ, जो ब्लश है वो मैंने लिया है रेनी का डुअल जो है ब्रश जो है पैलेट इसका आता है, उसमें एक ये पिंक शेड है और दूसरा पीची शेड है। तो मैंने पिंक शेड को अप्लाई किया है अपने चीक्स पर एंड थोड़ा सा जो नोज नोज़ की टिप होती है और थोड़ा सा चिन एरिया पर। इसके बाद मैंने सिवाना कलर्स का हाइलाइटर पैलेट लिया है और उसके जो है एक rose gold and golden shade को मिक्स करके लिया है। इसको अपनी जो है फेस के हायर पॉइंट्स पर, जो जहाँ पर हायर बोन होती है मतलब फेस पर उभरी हुई, वहाँ पर इसको अप्लाई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं जिन जिन एरियाज़ पर मैंने इसको अप्लाई किया है। थोड़ा सा ब्रिज ऑफ नोज़ पर एंड थोड़ा सा मैं इसको जो है अपने लिप्स के ऊपर एंड चिन पर एंड थोड़ा सा फोरहेड पे भी इसको अप्लाई करूँगी, जिससे कि हमारे फेस पर बहुत अच्छा सा ग्लो आता है। तो जैसे मैंने बोला फेस्टिवल्स के लिए ग्लोई मेकअप बहुत ही अच्छा लगता है, तो इस तरीके से आप करेंगे मेकअप तो आपका जो है जो फेस है बहुत अच्छा ग्लो करेगा। लिपस्टिक के लिए मैंने ली है लैक्मे की ये लिक्विड लिपस्टिक है। आ, मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा इसका नेम, इसको मैं अभी स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी, लिंक्स मैं सारे प्रोवाइड करवा दूंगी आपको, आप चेक कर लीजिएगा। एंड लिप ग्लॉस मैंने लिया है एक थोड़ा सा ब्राउन टिंट में, और ये है माई ग्लैम का, काफ़ी अच्छा लिप ग्लॉस है एंड इससे जो है काफ़ी अच्छे जो है शाइनी लिप्स दिखाई देते हैं। तो बस इसी के साथ जो है मेरा मेकअप हो जाता है कंप्लीट एंड मिलती हूँ मैं आपको अपना आउटफिट एंड आउटफिट चेंज करके एंड ज्वेलरी जो है वगैरह वेयर करके। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। कैसा लगा आपको ये मेरा लुक ज़रूर बताइएगा। आई होप आप सबको पसंद आया होगा।